Hello students, welcome to Biomentors Classes Online. Today we are going to discuss our next topic in our chapter Dual Nature of Radiation and Matter. और आज का जो टॉपिक है वो बेसिकली कोई नया टॉपिक नहीं है। आज हम लोग Numericals यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। सो, एक एक करते हुए आपकी स्क्रीन पर Numericals आते चले जाएंगे और उन्हीं Numericals को मैं यहाँ पर आपके सामने एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। जो क्वेश्चन है वो इंग्लिश हिंदी दोनों में लिखा हुआ है मोस्टली, और उसके बाद में उसके नीचे चार ऑप्शंस हैं। तो आपको जो आज काम करना है वो ये है कि जब मैं जैसे ही न्यूमेरिकल आपके सामने आए आपको स्क्रीन को करना है पॉज, और स्क्रीन को पॉज करके आपको करना ये है कि भाई स्क्रीन को पॉज करने के बाद आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि खुद से न्यूमेरिकल को सॉल्व करना है, खुद से आंसर टिक करना है और मैच करना है कि भाई आपका आंसर सही आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, तो ईमानदारी बरतनी है, पूरी तरह ईमानदारी बरतनी है, बिल्कुल धोखा नहीं करना है, बिल्कुल बेईमानी नहीं करनी है। हम एक आपसे एक अच्छा स्टूडेंट होने के नाते मैं आपसे ईमानदारी की ये रखूंगा, चाहत रखूंगा कि आप लोग ईमानदारी रखें। देखो क्या है, गलत हो गया ठीक है, सीख जाएंगे, क्या दिक्कत है, लेकिन आपको काम ऐसे ही करना है। कैसे करना है, क्वेश्चन आया स्क्रीन तुरंत पॉज करनी है। ठीक है, सो स्टार्ट कर दूं मैं। देखो एकदम सबसे सिंपलेस्ट क्वेश्चन के साथ में मैंने स्टार्ट किया है। Very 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 first question and very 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 easy question जिसको हम लोग बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। The energy of a photon, the energy of a photon of a wavelength lambda. Energy का फॉर्मूला क्या होता है, तो ई बराबर होता है एच न्यू या फिर होता है H C upon lambda. So ये सबका सही हुआ होगा, ऑप्शन नंबर बी यहां पर आपको करेक्ट दिखाई दे रहा है। क्लियर है, एकदम आसान सवाल था, सबका सही हुआ, हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट का ये क्वेश्चन का आंसर सही होना ही चाहिए, तभी हम लोग आगे किसी क्वेश्चन के बारे में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। चलो आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, देखो the threshold frequency for photoelectric effect on sodium corresponds to a wavelength of 5000 angstrom, its work function. देखो सोडियम के लिए क्या हो रहा है कि एक वेवलेंथ जो है वो बोली गई है थ्रेशोल्ड थ्रेशोल्ड वेवलेंथ बोली गई है 5000 एंगस्ट्रॉम और इसका वर्क फंक्शन आपसे पूछा गया है। सो भाई देखो एक बात बताओ, आप आंसर निकालना है, देखो आपके पास में आंसर निकालने के दो तरीके हैं यहाँ पर। एक तो कैसे कि आप निकालोगे W बराबर H into C upon lambda naught, मतलब 6.6 into ten to the power minus thirty four into three into ten to the power eight divided by five thousand, angstrom को कन्वर्ट करोगे ten to the power minus ten. ठीक है, तो क्या हो जाएगा कि यहां पर देखो ये दस जीरो को हटाओ तो ये बचेगा माइनस का चौबीस, ये तीन जीरो को हटाओगे तो ये बचेगा पांच, तो ये आएगा तीन छः का अट्ठारह, एक और एक उन्नीस पॉइंट आठ divided by five into ten to the power minus का ट्वेंटी फोर।
सॉरी 24 नहीं, 5 और सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे तो बचेगा कितना, ये बचेगा 19। 5 से डिवाइड कर लो, 5 या 15, 3 पॉइंट, और यहाँ पर बच रहा है 4, 48, मतलब फाइव नाइन ज़ा, तो 3.9 into ten to the power minus nineteen joule आएगा। और अब आप जानते हैं 3.9 को मैं लगभग लगभग 4 लिख सकता हूं, मतलब आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए पर। क्लियर है? एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका कौन सा है? दूसरा तरीका मैं क्या करता हूं कि देखो मुझे एक डेटा याद है, आपको भी मैंने सिखाया हुआ है, ऐसा नहीं है कि मुझे ही अकेले को याद है, मैंने आपको सिखाया हुआ है। बारह चार सौ डिवाइडेड बाई फाइव थाउजेंड कर लीजिए, दो जीरो दो जीरो कैंसिल, फाइव से डिवाइड करोगे 50 तो ये आएगा टू पॉइंट चौबीस जीरो, मतलब पाँच सौ, ये 8 बार जाएगा, 40 बचेगा तो 8 बार, 8 टाइम्स। एक सेकेंड मैंने कुछ गड़बड़ी करी, रुको, मैंने किया 5 2 10, ठीक है, 50 से गया 100, 24 बचा 0, 5 चौका 20, ओके, 200 गए 40, 400 तो 5 8 40, 2.48 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ गया। इसे मैं लिख सकता हूँ two point four eight into one point six into ten to the power minus का 19। तो अब इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो देखो 16 दूना 32 तो ये वैसे ही हो गया, और 32 और 6 38, तो लगभग लगभग 3.89 के आसपास आपका आंसर आएगा। सो ये इस तरह की से भी आप लोग कर सकते हैं। तो जो आपने मेथड किया होगा, देखो समय पे जो मेथड याद आ जाए वो सही है, ठीक है। सो मैं तो मोस्टली आपको देखो कैसे है, यही मेथड ज़्यादा सूटेबल है क्योंकि इसमें आपको कम कैंसिलेशन वगैरह रहता है, जल्दी हो सकती है। अब हो सकता है आप लोग इस मेथड से करें या फिर इस मेथड से करें, whatever be the method, whatever method you want to take, you can, you are free to select the method, ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे हम लोग। अब अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर है 3। ये सारे आइंस्टाइन की photoelectric equation वाले ही सवाल चल रहे हैं एक तरह से, बराबर है कि नहीं? वहीं पर हम लोगों को छोटे छोटे पॉइंट्स पूछे करते थे। यहाँ पर ultraviolet radiation of 6.2 electron volt falls on aluminium surface, ठीक है। देखो ये है एनर्जी दे रखी है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। अब पूछा गया है kinetic energy of fastest electron emitted if work function आपको इतना दे रखा है, तो एक आप बात बताओ क्या करोगे। देखो आप जानते हो ई बराबर, सॉरी काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम बराबर आता है ई माइनस का डब्ल्यू। तो ई है आपके पास में 6.2 और ये है आपके पास में 4.2, मतलब 2 electron volt will be the energy. लेकिन आपके सारे चारों ऑप्शन जूल में दे रखे हैं, तो आप क्या करोगे, 2 into one point six into ten to the power minus का 19, फटाफट से बोल दीजिए सबका आंसर 3.2 into ten to power minus nineteen joule आना चाहिए, जो कि ऑप्शन नंबर बी में यहां पर गिवन है। सबका मैच हुआ? कोई ऐसा है जिसको परेशानी हुई? देखो बहुत ही आसान क्वेश्चन चल रहे हैं। मैं आपको बता दूं इस, इस चैप्टर में कोई ज्यादा डिफिकल्ट सवाल नहीं है, एक आधा भूला भटका सवाल डिफिकल्ट मिलेगा, बाकी सब ऐसे ही सवाल।
आराम से हो जाते हैं। ये बेसिक सवाल है भाई, क्लियर है। आगे बढ़ जाऊं मैं, देखो ये मैं तो ये जो स्लाइड आपको ब्लैंक दिख रही है, ये स्लाइड छोड़ के रखी थी कि भाई यदि बाई चांस जगह आगे कुछ एक्सप्लेन करने की इच्छा हुई, अचानक से कभी याद नहीं होता है, कुछ चीजें अचानक से याद आ जाती है, बता देते तो उसके लिए स्लाइड थोड़ी खाली भी रखी हुई है। अब देखो ये है, अब ये सवाल है जो थोड़ा सा आपके लिए डिफिकल्ट लग सकता है, ठीक है, इससे ज्यादा और अब देखो ये जो सवाल डिफिकल्ट मिला इसके बाद में कोई भी सवाल डिफिकल्ट नहीं मिलेगा, ठीक है। चलो अब देखो यहां पर क्या बोला गया, energy levels A B C of a certain atom correspond to increasing values of energy E A less than E B less than E C. E A, E B और ई सी हैं, तीन एनर्जी लेवल्स हैं। If lambda one, lambda two, lambda three are the wavelengths of radiations corresponding to transition C to B, B to A और सी टू ए। देखो यहां पर क्या बोला गया है कि जब आपके पास में सी टू बी में ट्रांसफर हो रहा है एनर्जी का, तो ये है लैम्बडा वन के लिए, फिर यहां पर है बी टू ए के लिए जो कि लैम्बडा टू है, और लास्ट वाला फिर से है सी टू ए जिसके लिए बोला है लैम्बडा थ्री है। तो इसमें से कौन सा रिलेशन करेक्ट है ये आपको बताना है। अब देखो यहां पर क्या हो रहा है ना कि जब ये एटम का एनर्जी ट्रांसफर के लेवल की जब बात चल रही है तो बेसिकली यहां पर क्या है ना, एनर्जी डिफरेंस की बात हो रही है, ठीक है। ए बी और सी में एनर्जी डिफरेंस की बात हो रही है। अब यहां पर बोला गया है सी टू बी, मतलब आप ई सी से ई बी जा रहे हो तो कुछ एनर्जी रिलीज हो रही है, और एनर्जी रिलीज होगी तो वो होगी क्या, वही होगी एस सी अपॉन लैम्बडा, होगी कि नहीं होगी। तो मैं ऐसे बोल सकता हूं, इसको ई सी माइनस ई बी को चलो लिखना है तो मैं ई माइनस ई डैश बराबर E S C upon lambda लिख देता हूं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, करस्पॉन्डिंगली यहां पर लगाना है। तो देखो सी से बी में क्या है, लैम्बडा वन है, तो आपने लिखा ई सी माइनस ई बी बराबर H C upon lambda one, ठीक है। अगली बार देखो क्या लिख रहा है, बी से ए में क्या है, लैम्बडा टू है, तो आपने लिखा E E B minus E A बराबर H C upon lambda two लिख दिया। और सी से ए में क्या है, लैम्बडा थ्री है, तो आपने लिख दिया ई सी माइनस का ई ए बराबर H C upon lambda three. C से ए में ही है ना, ओके यस। अब देखो यहां पर क्या है ना, यहां पर सवाल पूछा गया लैम्बडा थ्री, लैम्बडा वन और लैम्बडा टू में रिलेशन चाहिए। तो देखो अब इसमें से देखो पहला ऑप्शन दिया है लैम्बडा थ्री बराबर लैम्बडा वन प्लस का लैम्बडा टू, तो हो सकता है कई लोग उसी को टिक कर दें, लेकिन वो आंसर नहीं है, ये तो श्योर है। तो आंसर कौन सा है उस पर मैं बात करता हूं। तो देखो अब रिलेशन कैसे लाया जाए, देखो ये मैथमेटिक्स है, अब यहां पर थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा। मैं यदि एक थोड़ा सा ध्यान से देखूं ना, एक मैंने यहां पर लाइन खींच ली, यहां पर क्या कर ली, लाइन खींच ली, और देखो यदि मैं इन दोनों को आपस में ऐड कर दूं, इस वाली इक्वेशन को और इस वाली इक्वेशन को, तो क्या होगा, ई बी ई बी कट जाएगा और ई सी माइनस ई ए आ जाएगा। आएगा कि नहीं आएगा? तो मैंने बोला यस। तो देखो इक्वेशन वन प्लस टू को ऐड करोगे तो देखो ई सी माइनस ई बी और प्लस का ई बी माइनस का ई ए, ऐसे आएगा कि नहीं आएगा? मैंने बोला यस। तो इसको सॉल्व करूंगा तो ये बन जाएगा ई सी माइनस ई ए। तो देखो लेफ्ट हैंड साइड में ई सी माइनस ई ए बस रहा है, तो जिसे मैं लिख सकता हूं H C upon lambda three, और ये H C upon lambda three जो है वो इन दोनों के एडिशन के इक्वल होना चाहिए। मतलब आपके पास में जो रिलेशन बन के आएगा वो कुछ इस प्रकार से आएगा, H C upon lambda three बराबर H C upon lambda one plus का H C upon lambda two. H C S C S C cancel, तो ये आ रहा है वन बाई थ्री बराबर वन बाई लैम्डा वन प्लस का वन बाई लैम्डा टू। अब यदि मैं यहां पर देखता हूं तो वन बाई लैम्डा थ्री बराबर मैं ये लेता हूं एलसीएम, तो lambda one into lambda two, ये आएगा लैम्डा टू प्लस का lambda one. Take the reciprocal, जैसे आप रेसिप्रोकल लोगे तो लैम्डा थ्री बराबर आएगा lambda one into lambda two upon lambda one plus का लैम्डा टू। लैम्डा थ्री बराबर लैम्डा वन प्लस का lambda two upon lambda, sorry lambda one into lambda two upon lambda one plus का लैम्डा टू, जो कि यहां पर आप देखिए ऑप्शन नंबर बी में दिखाई दे रहा है। सो, इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कितने लोगों का सही हो गया? यदि ये क्वेश्चन भी आप लोगों का सही हो गया मतलब आप बहुत ही अच्छे ट्रैक पर चल रहे हैं, आपने बहुत ही अच्छे से प्रैक्टिस करी है और आपका ये सवाल इसके कारण सही हुआ है, और कुछ नहीं। बात समझ में आ रही है? और या मैं बोलूं कि आपके कॉन्सेप्ट्स बहुत ही अच्छे से क्लियर हुए हैं, इसके कारण आप सही कर पाए। लेकिन यदि आप नहीं कर पाए हैं तो भी देखो डरने की जरूरत नहीं, ये कुछ एक अलग तरीके का सवाल था। बेसिकली क्या है ना कि इसको ऐसा मान सकते हैं जिसको Chemistry में बेसिक जो नॉलेज थी किसी की Chemistry की, वही यहां पर काम आई है, जो ट्रांजिशन में काम आती है। मतलब, अ, एटम्स के अंदर में एनर्जी ट्रांसफर होता है ना कि, अ, ज-, सॉरी, इलेक्ट्रॉन जब एक एनर्जी लेवल से दूसरे एनर्जी लेवल में जाता है, तो ये वो वाली नॉलेज यहाँ पर काम आ रही है। लेकिन बेसिकली क्वेश्चन इसी चैप्टर से ही रिलेटेड, लेकिन थोड़ी नॉलेज वहां की काम आ रही है। बेसिक बेसिकली ऐसा ही सवाल हम लोग आगे चल के एटम करके जो चैप्टर आता है वहां पर भी देखते हैं, ठीक है। सो कोई बात नहीं, सही हुआ अच्छी बात है, गलत हुआ कोई बात नहीं, डरने की जरूरत नहीं। आगे और सवाल आ रहे हैं आपके लिए, आपको अपना स्कोर खुद से निकालना है। अरे किधर गया? हाँ ये रहा। देखो यहां पर क्वेश्चन नंबर है फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव बोल रहा है a radio transmitter operates at a frequency 880 kilohertz and a power of 10 kilowatt, the number of photons emitted per second, number of photons emitted per second ये कैसे निकाला जाएगा, ये सवाल हो गया। चलो कई लोग अब यहां पर जाके अटक गए होंगे, फटाफट बता दो कैसे करोगे। फ्रीक्वेंसी दे रखी है, पावर दे रखी है, तो बेसिकली देखो पावर का मतलब होता है एनर्जी पर यूनिट टाइम, मैंने सिखाया है, यस और नो। अच्छा, तो नंबर ऑफ फोटॉन्स के लिए मैं बात करता हूं, तो देखो ये जो पावर आएगी ये सब फोटॉन के लिए आएगी, सब मतलब फॉर ऑल फोटॉन्स, तो P will be equals to N into E by T. तो जो N आएगा यहां पर वो N will be equals to P by E, yes और नो। अब कई लोग सोच रहे होंगे T कहां गायब कर दिया, तो यहां पर पूछा है number of photons per unit second, मतलब n बाई टी ही मेरे को चाहिए, तो n by T will be equals to P by E, और E क्या होती है, एनर्जी, और एनर्जी होती है E बराबर एच न्यू, और पावर यहां पर दी गई है, तो आपको वैल्यूज पुट करनी है और काम खत्म हो जाएगा। बोलो पावर कितनी है, 10 किलोवाट है, मतलब टेन टू द पावर थ्री, और एट एटी किलोवाट्स है, मतलब ten to the power, okay sorry मैंने ये क्या कर दिया, ये तो ये है क्या बोलते हैं वेवलेंथ है ना, सॉरी किलो हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है, तो मैंने फ्रीक्वेंसी कैसे पुट कर दी, ई बराबर एच न्यू लिखना है, एच की वैल्यू भी तो लिखनी बाकी है, गड़बड़ी हो जाएगी नहीं तो। बोलो फटाफट, ten into ten to the power three divided by H, six point six into ten to the power minus thirty four into eight eighty kilo hertz. तो भैया मैंने ये वैल्यू पुट कर दी यहाँ पर। अब आपको क्या होगा, देखो टेन टू द पावर थ्री से ten to the power three cancel, zero से ये जीरो कैंसल। अब यहां पर देखिए आपको सॉल्व करना ही नहीं है, इकतीस, पच्चीस, सैंतीस और पैंतालीस, मतलब आपको क्या सॉल्व करना था, आपको सॉल्व करना है बस इन पावर्स को। तो देखो यहां पर है माइनस थर्टी फोर, ऊपर जाएगा तो ये आएगा ten to the power thirty four divided by six point six into eighty eight. अब यहां पर एक ऑप्शन दिख रहा है थर्टी वन, यदि मैं थर्टी वन करता हूं तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि मुझे इसको लिखना चाहिए, कैसे लिखना चाहिए सोचो फटाफट से, क्या मैं इसको thousand into ten to the power thirty one लिख दूं और अपॉन में ये सब बचा हुआ नीचे six point six into eighty eight लिख दूं क्या? मैंने बोला बिल्कुल सही बात है। अब इसको यदि मैं अप्रोक्सीमेटली कैलकुलेट करने की कोशिश करता हूं तो देखो इसको 90 मान लो और इसको 6 मान लो, तो नाइन सिक्स का कितना हो गया, 54 हो गया, तो ये क्या 540 के आसपास आएगा। 540 से इसको कट करोगे तो लगभग लगभग दो आएगा क्या, सो टू इंटू थर्टी वन कर लो, तो टू इंटू थर्टी वन मतलब वो तो मेरा गलत ही आंसर है, तो अप्रोक्सीमेट आंसर देखिए one point seven two into ten to power thirty one आएगा। मोस्टली सवालों में आपको इसी प्रकार से दिया जाता है ऑप्शंस NEET के एग्जाम में भी, क्योंकि उन्हें भी मालूम है कि आपको क्या सॉल्व कर लेना चाहिए जिससे आंसर फटाफट आ जाए, क्योंकि आपके पास में इतना समय नहीं होगा कि आप एक सवाल पे दो दो तीन तीन मिनट लगाएं। हाँ मेरे पास में अभी समय है, अभी तो आपके पास में भी समय है कि आप लगाएं, लेकिन एग्जाम में आपके पास में इतना समय नहीं होता है। इसके लिए यहां पर क्या है, कंसिस्टेंसी भी चाहिए और स्पीड भी चाहिए, दोनों चीजें एक साथ में चाहिए। कछुए जैसी कंसिस्टेंसी चाहिए और खरगोश जैसी स्पीड चाहिए, दोनों का कॉम्बिनेशन होगा तभी आप इस एग्जाम में सफलता पाएंगे। सो आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। देखो अगला सवाल क्या है, आ, एक आपके पास में momentum of a photo, photon of an electromagnetic radiation is this. आपको दे रखा है मोमेंटम, मतलब पी दे रखा है 3.3 into ten to the power minus का 29। क्या पूछा गया है, what is the frequency of the associated wave. जो वेव है उसकी क्या बतानी है आपको, फ्रीक्वेंसी। तो भाई कैसे करोगे बताओ, फटाफट से आपको बताना है। तो आप जानते हैं लैम्बडा इज इक्वल्स टू होता है एच अपॉन पी, और एक और बात आप लोग जानते हैं वो क्या है कि न्यू बराबर होता है सी बाई लैम्बडा, मतलब लैम्बडा की जगह आप लिख सकते हो सी बाई न्यू। सो यहां पर आपके पास में इक्वेशन बनेगी सी बाई न्यू बराबर H by P. So nu will be equals to C into P divided by H. Clear है? तो सी की वैल्यू है three into ten to the power eight. अच्छा ये सी क्या है पता है ना, स्पीड ऑफ लाइट है। मोमेंटम कितना दे रखा है, 3.3 into ten to the power minus twenty nine. तो 3.3 into ten to the power minus twenty nine upon H होता है 6.6 into ten to power minus का 34। सो अब आप देखिए 3.3 से इसको काटोगे तो ये दो बार कटेगा, 29 से काटोगे तो ये ten to the power minus five आएगा। ये जब ऊपर जाएगा तो 8 और 5 कितना हो जाएगा 13, और थ्री बाई टू मतलब 1.5 into ten to the power thirteen hertz इसका आंसर आना चाहिए। देखो ये एक सिंपल सी कैलकुलेशन है, बोलो फटाफट आई क्या? ऑप्शन नंबर अगेन ए में ही इसका आंसर मिल चुका है। क्लियर हुआ? आगे बढ़ता हूं मैं अगले सवाल पे। क्वेश्चन नंबर है 7। क्या बोला गया है, wavelength of one kilo electron, one kilo electron volt, मतलब क्या दे रखी है, एनर्जी दे रखी है, is 1.24 into ten to the power minus nine, मतलब क्या दे रखी है, वेवलेंथ दे रखी है। तो आपसे पूछा गया है what is the frequency of 1 mega electron volt photon. ये जो 1 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट वाला फोटोन है उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी, ये सवाल है यहां पर। तो चलो करते हैं भाई। देखो अब देखो मैं जानता हूं ई बराबर होता है H C upon lambda, yes और नो? मैंने बोला यस। अब यहां पर खास बात यह है कि 1 एच सी अपॉन लैम्बडा, यदि लैम्बडा की वैल्यू इतनी हो तो ये इसकी वैल्यू इतनी आती है, कितनी, 1.24 पर 1 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट आती है। तो 1 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट यदि हो जाए फोटोन की एनर्जी तो उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी आएगी। तो किस प्रकार से कर सकता हूं, किस प्रकार से कर सकता हूं? तो देखो यदि मैं यहां पर बात करूं सीधा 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 एकदम, तो करने के तरीके बहुत सारे हो सकते हैं यहाँ पर, कुछ बस ये डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार से इसको सॉल्व कर रहे हैं। जैसे अब मेरे पास में एनर्जी है, फ्रीक्वेंसी निकालते हैं, तो ई बराबर एच न्यू से भी कर सकता हूं, मतलब न्यू बराबर आ जाएगा ई बाई एच। यदि आपने ऐसे किया तो कितनी एनर्जी है भाई, एनर्जी है वन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो आपने लिखा one into ten to the power six और इसको जूल में कन्वर्ट कर लिया तो one point six into ten to power minus nineteen बराबर है ई बराबर एच न्यू, और न्यू कित, एच, एच कितना है six point six into ten to the power minus का थर्टी फोर। सो यहां से यदि मैं देखता हूं तो देखो क्या हो जाएगा, इसको लगभग लगभग कैंसिल कर लोगे तो चार आएगा, माइनस नाइनटीन से काटोगे तो ये कितना आएगा, आ, देखो उन्नीस उन्नीस और दस उनतीस, मतलब ten to the power minus fifteen ऊपर जाएगा प्लस हो जाएगा, तो one by four into ten to the power twenty one मतलब लगभग zero point two five into ten to the power twenty one, ऐसा मेरे पास में आंसर आ रहा है। इसको एक जीरो को एडजस्ट कर देता हूं तो two point five into ten to the power twenty hertz मेरे पास में आंसर आ रहा है। सो देखो two point four into ten to power twenty मेरे को दिखाई दे रहा है, इसका मतलब ये आपका करेक्ट आंसर आएगा। तो ऊपर की लाइन की जरूरत ही नहीं थी, वो तो बस ऐसी दे रखी थी आपको, सीधा सीधा वैसे भी कर लेते थे तो भी आंसर आ ही रहा था। कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। सवाल देखो क्या दे रखा है, photoelectric work functions of a metal is one electron volt. ये आपको दे रखा है वर्क फंक्शन, और यहां पर बोला गया है light of wavelength three thousand angstrom falls on it. इस पे जो लाइट गिर रही है उसकी वैल्यू कितनी है, three thousand angstrom. The photo electrons comes out with velocity, कितनी वेलोसिटी से बाहर आएंगे। तो यहां पर देखो सबसे पहले तो ये आपको वर्क फंक्शन दे रखा है, तो पहले एनर्जी निकाल सकते हैं। एनर्जी कितनी निकालेंगे तो ई बराबर आएगा twelve thousand four hundred divided by three thousand angstrom. Energy E बराबर बारह चार सौ डिवाइड बाई लैम्डा एंगस्ट्रॉम में, तो देखो zero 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 cancel, so E बराबर आएगा कितना, ये जीरो से पॉइंट लगा लो तो four point one three electron volt. और आपके पास में सिचुएशन क्या है, वर्क फंक्शन है इतना, तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम क्या लिखी जाएगी, काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम लिखी जाएगी ई माइनस का डब्ल्यू। ई मैंने निकाला है, कितना निकाला था, four point one three minus work function the one, तो आंसर आया three point one three electron volt. लेकिन ध्यान रखिए आपसे क्या पूछा है, आपसे पूछा गया है स्पीड, तो स्पीड के लिए क्या करना पड़ेगा, इस इलेक्ट्रॉन वोल्ट को कन्वर्ट करना रहेगा किसमें, जूल में। तो कैसे करोगे, ये आएगा three point one into one point six into ten to the power minus का नाइनटीन जूल। ये हो गई एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी। अच्छा, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, half M V square. So this should be equals to half M V square, बराबर है। अब यहां से यदि मुझे v निकालना है तो v आएगा कितना, v बराबर आएगा अंडर द रूट ऑफ टू इधर जाके मल्टीप्लाई होगा और m नीचे डिवाइड होगा, तो टू इंटू 3.1 into 1.6 into ten to the power minus nineteen divided by M is the mass of, तो यहाँ पर मास जो रखा जाएगा वो कितना रखूं मैं यहाँ पर, यही यहाँ पर एक क्वेश्चन है, कौन सा है, किसके लिए बात चल रही है यहाँ पर, इलेक्ट्रॉन, फोटो इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन का मास आप लोग जानते हैं 9.1 into ten to the power minus का 31 केजी यहाँ पर आंसर आएगा। सो, इसको यदि मैं सॉल्व करता हूं, अब देखो इसको सॉल्व करना बहुत ही जरूरी है। अब यहां पर आपको देखना है आंसर अप्रोक्सीमेशन में हो सकता है क्या, 2 4 6 और 10, ten to the power 2, ten to power 4, ten to power 6, मतलब इजीली सॉल्व किया जा सकता है। यही कहानी होती है, इसी बात पे आपको फोकस करना है, ऑप्शंस पे ध्यान देते हुए चलना है। तो ऑप्शंस में यदि मैंने ध्यान दिया तो टेन टू पावर सिक्स एक मैक्सिमम है, और इसको देखो जरा, ये है 19 और ये है 31, तो कितना आएगा टेन टू द पावर ऊपर जाके 12 बनेगा कि नहीं बनेगा, इसको काट दो, बराबर है। और अब ये जो बचा हुआ डेटा है थ्री, टू थ्री जा सिक्स और सिक्स इंटू दिस 1.6, तो ये लगभग लगभग 9 के आसपास आएगा, तो ये कट जाएगा। तो टेन टू द पावर 12 का रूट लोगे तो टेन टू द पावर 6 आएगा, मतलब आपके पास में ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट आंसर आने वाला है। देखिए ten to the power 6 metre per second will be the correct answer. So हर बार इसलिए बोला जाता है ऑप्शंस पे फोकस करो। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ऑप्शंस होना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पर्पज से पढ़ रहे हैं, तो वहां पर ऑप्शंस हैं तो ही आपका क्वेश्चन भी करेक्ट है, उसी के बेसिस पर हम लोग सोच पाते हैं। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। Question number 9, question number 9 क्या बोल रहा है? 9 बोल रहा है the cathode of a photoelectric cell is change such that the work function changes from W1 to W2। हमने क्या किया, एक फोटो इलेक्ट्रिक सेल की बात चल रही है यहाँ पर, उसका जो कैथोड है उसको हम लोगों ने इस प्रकार से बदल दिया है कि उसका जो वर्क फंक्शन है वो W1 से W2 चेंज हो गया है और W2 जो है वो ज्यादा है W1 के कंपैरिजन में। अब हमने बोला है if the current before and after changes are I1 and I2, पहले करंट I1 था, बाद में करंट आया I2, all the other conditions remain unchange, बाकी सारी की सारी कंडीशंस क्या रहती हैं, अनचेंज रहती हैं। तो यहां पर बताना है, अच्छा एक और बात अज्यूम करनी है, जो एनर्जी, अ, एच न्यू जो है मतलब इंसिडेंट लाइट है वो वर्क फंक्शन 2 से भी क्या है, बड़ी है, तो I1 और I2 में क्या रिलेशन होने वाला है। तो एक बात बताओ, आई का मतलब है करंट, अच्छा जो आपका आने वाली जो लाइट है वो तो आपने चेंज नहीं करी है, और वर्क फंक्शन चेंज होने से क्या फर्क पड़ता है, तो वर्क फंक्शन चेंज होने से आपका फर्क पड़ता है किस पर, इसका फर्क पड़ता है द फोटो इलेक्ट्रॉन की स्पीड पर। फोटो इलेक्ट्रॉन जो बाहर निकल रहा है उसकी स्पीड पर फर्क पड़ रहा है, तो स्पीड पर फर्क पड़ने दो ना, उससे हमें क्या फर्क पड़ता है, करंट में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, means I one will be equals to I two.
क्योंकि जब आपने एच न्यू को चेंज नहीं किया है तो intensity of the light remain same, और intensity of the light remain same, इसका सिंपल सा मतलब है कि फोटो करंट रिमेन्स सेम, मतलब I one will be I two equals to, that is first option. किधर गया? हाँ ये रहा। Again same, when light of wavelength 300 nanometer falls on photoelectric emitter, photoelectrons are liberated. For another emitter, however, light of 600 nanometer wavelength is sufficient for creating photoemission. देखो एक हमारे पास में एमीटर है, उस पर 300 नैनोमीटर की लाइट डाली गई तो वहां पर फोटो इलेक्ट्रॉन्स एमिट हो रहे हैं, और जब मैंने 600 नैनोमीटर की डाली तभी भी क्या हो रहे हैं, फोटो इलेक्ट्रॉन, फोटो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं। तो अब पूछा यह गया है कि दोनों के लिए वर्क फंक्शन का रेशियो क्या होगा। तो वर्क फंक्शन W बराबर होता है एच सी अपॉन लैम्डा। तो रेशियो जब मैं लिखूंगा तो मैं लिखूंगा W one by W two बराबर lambda two divided by lambda one. So lambda two है आपका 600 और लैम्डा वन है 300, तो रेशियो आएगा टू रेस टू वन, मतलब आंसर खत्म टू रेस टू वन। अब कई लोग इस सवाल को देख के डर गए होंगे, अरे बाप रे ये क्या रेशियो वेशियो कहाँ से आ गया, ये कैसे करेंगे। बिल्कुल डरने की जरूरत है ही नहीं भाई, आसान है, बशर्ते आप डरो मत, मत डरो, बिल्कुल मत डरो। क्या डरना है इसमें, सवाल ऐसे होंगे, सारे सवाल ऐसे पूछे जाएंगे आपसे, सो घबराने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 10 हो गया यहाँ पे। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 11 है, number of ejected photo electrons increases with, किसके इंक्रीज होने पर number of photo electrons increase, number of photo electrons बोला है मतलब इंटेंसिटी यदि बढ़ती है तो हमारे फोटो इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते हैं और तभी हमारा करंट भी बढ़ता है, मतलब intensity of the light is the first option correct है, खत्म। अगला देखो क्वेश्चन नंबर है 12, momentum of photon of wavelength lambda. Momentum क्या होता है, लैम्डा बराबर, सॉरी हम लोग मोमेंटम क्या लिखते हैं, पी बराबर एच बाई लैम्डा, और वेवलेंथ लिखते हैं लैम्डा बराबर एच बाई पी। लैम्डा बराबर एच बाई पी सीखा है कि नहीं सीखा है, तो यहां से देखो पी बराबर क्या आएगा, H by lambda, option number A, खत्म कहानी। अब जिसने ध्यान से पढ़ा है वो एच बाई लैम्डा लिखेगा, कहीं हो सकता है कोई जीरो ही लिख के आ जाए अचानक से, या फिर कई लोग एनर्जी लिख के आ जाएंगे एच लैम्डा अपॉन, वो भी नहीं आएगी, वो तो वो भी गलत है क्योंकि वो भी एच सी अपॉन लैम्डा होनी चाहिए थी। सो क्लियरली एक ही ऑप्शन यहां पर करेक्ट दिख रहा है। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर है 13। देखो अच्छा सा सवाल, एकदम प्यारा सा, इसमें इसमें बहुत मिस्टेक होने के चांसेस हैं। क्या है देखो ध्यान से। In photoelectric effect the work function of the metal is 3.5 volt, electron volt sorry. एक फोटो इलेक्ट्रिक फंक्शन के लिए, photoelectric effect में किसी मेटल के लिए वर्क फंक्शन है आपका 3.5 electron volt, and the emitted electrons can be stopped by applying a potential of minus 1.2 volt. इसका मतलब यह है कि जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है वो है माइनस वन पॉइंट टू वोल्ट।
बात समझ में आ गई? तो आपको बताना है कि the energy of incident photon, ये दो ऑप्शन है, बाद में नीचे के दो ऑप्शंस और हैं। तो पहले हम लोग ऊपर के दो ऑप्शन पे देखते हैं, यदि ऊपर का सही हो गया तो मैं नीचे जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अच्छा भाई, अब देखो वैसे भी मैं आपको बता दूं, ऑप्शन नंबर सी में बोला है higher frequency of photon be use the photoelectric current will rise. अगले में लिखा है when the energy of photo electron, when the energy of photo is 3.5 electron the photoelectric current will, will be maximum. ये ऑप्शन दे रखे हैं जो वैसे भी सही नहीं है, अब आपको देखना है और ऊपर के दो ऑप्शन में। तो देखो यहाँ पे कई स्टूडेंट क्या करेंगे, 3.5 माइनस का 1.2 करेंगे और आंसर लेके आएंगे 2.3, तो ये गलत है। 3.5 प्लस का 1.2 करने पर 4.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आंसर आएगा, ये सही है। अब क्यों सही है क्या, तो उसको जरा एक्सप्लेनेशन को समझिए। क्या हो रहा है कि जो स्टॉपिंग पोटेंशियल होती है, तो ध्यान से देखिए स्टॉपिंग पोटेंशियल की definition. Stopping potential is that negative value of potential difference applied across the emitter and collector so that a electron having the maximum kinetic energy can be stop. तो इसका मतलब ये है कि आप लोग वहां पे ऑलरेडी स्टॉप पोटेंशियल, स्टॉपिंग पोटेंशियल में नेगेटिव साइन तो पहले से ही आता है। तो जब आप इक्वेशन लिखोगे तो ई, सॉरी, काइनेटिक एनर्जी बराबर क्या लिखी जाती है, ई माइनस वर्क फंक्शन लिखी जाती है ना। तो ई बराबर आएगा वर्क फंक्शन प्लस का काइनेटिक एनर्जी। तो जब मैंने स्टॉपिंग पोटेंशियल माइनस 1.2 वोल्ट लगाया है तो काइनेटिक एनर्जी है यहां पर कितनी, 1.2 वोल्ट्स, बिकॉज आपको सिखाया गया है kinetic energy can not be negative. आप सोचिए ना, वर्क फंक्शन में आपको ऐड ही करनी थी काइनेटिक एनर्जी, तो एनर्जी बराबर work function plus kinetic energy. और आपको सिखाया है, मैंने चिल्ला चिल्ला के बताया है कि kinetic energy can not be negative. यदि काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव आ गई इसका मतलब वहां से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे ही नहीं भाई। बात समझ में आई? सो वर्क फंक्शन था 3.5 और का, तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, प्लस 1.2, तो हमको ऐड करना था, मतलब 4.7 volt, that is option number A सही है। कितने लोगों का ये वाला ऑप्शन सही आया था? जिन्होंने 2.3 लगाया था वो वापस एक बार जाके एनसीईआरटी को रीड करेंगे, स्टॉपिंग पोटेंशियल वाले टॉपिक को फिर से रीड करके देखिए, वहां पर ये डेफिनेशन मिल जाएगी और आपको समझ में आएगा। अदरवाइज लेक्चर में भी मैंने बताया हुआ था काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव नहीं आएगी। सो आगे बढ़ते हैं हम लोग, जरा थोड़ा सा जल्दी करने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन नंबर है 14, ये बोल रहा है doubly ionized helium atoms and hydrogen ions are accelerated from rest through the same potential drop, the ratio of the final velocities of the helium and hydrogen ion. देखो क्या हो रहा है कि हम लोगों ने उनको क्या किया है, एक्सेलरेट किया है। तो एक्सेलरेट किया है मतलब आपने दी है kinetic energy in the form of QV, और आपसे पूछा गया ये जो काइनेटिक एनर्जी है बेसिकली वो इक्वल हो जाएगी हाफ एम वी स्क्वायर के। काइनेटिक एनर्जी के दो फॉर्मूले मैंने क्या कर दिए इक्वल। तो यहां से देखो v बराबर आएगा under the root of 2 into Q into V upon small m, yes और नो। अब यहां पर हो क्या रहा है कि भैया सिंपल सी बात है कि जो स्पीड है v, स्टॉपिंग पोटेंशियल तो दोनों का क्या है, सेम है।
डबली आयोनाइज्ड हीलियम है और हाइड्रोजन आयन है। डबली आयोनाइज्ड है मतलब इस पे जो चार्ज है वो है प्लस टू और हाइड्रोजन पे जो चार्ज है वो है प्लस वन। अच्छा, मास की यदि मैं बात करूं, अबे ये किधर चला है, हाँ, मास की यदि मैं बात करूं तो helium two H E four plus two होता है, तो इसका मास आएगा चार और हाइड्रोजन वाले का मास आएगा वन। कुछ इस प्रकार से होगा, यस और नो। डबली आयोनाइज्ड हीलियम एटम लिखा हुआ है यहां पर, सो डबली आयोनाइज, तो एक बार और लिख देता हूं। अब ये सब जगह छप गया क्या? ओके, सब जगह छप गया लगता है, चलो ठीक है। Two H E four plus two और one H one plus one, ये सिचुएशन है। तो यहां से आपने देखा कि भैया जो स्पीड होती है वो under the root of Q by M के प्रोपोर्शनल है, तो v बराबर under the root of Q by M है। So V one upon V two will be equals to under the root of Q one upon Q two into M two upon M one. सही लिखा है कि एक बार क्रॉस चेक कर लीजिए। Q बाई एम है तो मेरा एम ऊपर चला जाएगा, तो M Q one upon M one into Q M two upon Q two. So यहां पर वैल्यूज को पुट कर दीजिए, वैल्यूज क्या आएंगी? अच्छा, रेशो किसका किसका पूछा है, हीलियम और H प्लस, मतलब हीलियम वाला फर्स्ट है तो Q है हीलियम का टू और हाइड्रोजन का वन, Q ए मास है इसका वन और इसका मास है फोर। सो आंसर आएगा कितना, under the root of one by two. एक बार फिर से क्रॉस चेक कर लीजिए, कहीं जल्दबाजी, देखो क्या होता है ना, बहुत बार जल्दबाजी में गलती होने के चांसेस होते हैं। ये है आपका वन वाला और ये है आपका टू वाला, ठीक है, वन वाला और टू वाला। वन वाला कौन है, हीलियम, और टू वाला है H प्लस, सही लिखा है ना, क्योंकि आपसे रेशो किसका पूछा है, हीलियम एंड हाइड्रोजन का पूछा है, मतलब वन पे आपको हीलियम कंसीडर करना है। V बराबर Q बाई M है तो Q one by M one upon Q two by M two, तो एम टू ऊपर चला जाएगा, क्यू टू नीचे रह जाएगा। देख लीजिए, मैं करके भी देख लेता हूं, भले ही मतलब करके दिखा देता हूं। Q one upon M one whole divided by Q two divided by M two, जिनको समझ में नहीं आया होगा उनके लिए कर रहा हूं मैं वापस से। यहां पर देखिए जो सबसे नीचे वाला होता, ये किधर चला गया यार, बार बार गायब हो रहा है, कोई सिस्टम में थोड़ा प्रॉब्लम हो गया है। Q one by M one whole divided by Q two by M two, so M two वाला जाएगा ऊपर और ये एम वन वाला आएगा इसके पास में, तो क्यू वन एम टू, देखो Q one M two upon Q two M one ये आएगा। सो क्यू वन है हीलियम, तो हीलियम के लिए आप लिखेंगे यहां पर हीलियम, देखो क्या है हीलियम के लिए, हीलियम के लिए क्या है आपके पास में two H E four plus two है, तो उसका जो चार्ज है वो है आपका टू, क्लियर है, और उसका जो मास है वो है फोर, तो आपने लिख दिया मास फोर। और अगली बार देखना है हम लोगों को हाइड्रोजन के लिए, तो हाइड्रोजन के लिए चार्ज भी वन लिखा है और मास भी वन लिखा है, क्योंकि one H one plus one होता है। सो यहां पर वन बाई रूट टू इसका आंसर आ रहा है। ठीक है, किधर गया ये, क्या हो गया इसमें, ओके वन बाई रूट टू यहां पर इसका आंसर आ रहा है। ठीक है, चलो हम लोग इसको देखते हैं जरा। अगले क्वेश्चन पे हम लोग सीधी बात यहाँ पर करते हैं। थोड़ा सिस्टम प्रॉब्लम हो गया था तो वो जरा मेरे को हटाना पड़ गया, कोई बात नहीं। यहाँ पर अगला सवाल देखो क्या है, kinetic energy of an electron which accelerated in potential difference of 100 volt. 100 volt के पोटेंशियल डिफरेंस पर मैंने एक इलेक्ट्रॉन को क्या किया है, एक्सेलरेट किया, तो एनर्जी कितनी आएगी, तो एनर्जी आएगी 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, या फिर आप लिखोगे 100 into one point six into ten to the power minus का 19 जूल, मतलब आएगा 1.6 into ten to the power minus का 17 joule will be the answer. That is given in option number A, that is given in option number A. Okay, clear है, सिंपल हो गया आपका। आगे बढ़ते हैं 15 के बाद में अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर है 16, 2000 एंगस्ट्रॉम क्या है यहाँ पर, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, और आपसे पूछा गया है वर्क फंक्शन। सीधा सीधा निकालिए, बारह चार सौ divided by two thousand, zero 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 काटोगे, जीरो से पॉइंट लगेगा, ये आएगा 6.2 electron volt, option number B. एकदम बिना पेन चलाए किए जाने लायक सवाल है, लेकिन मैं फिर भी पेन चला रहा हूं जिससे आपको समझाते हुए चलूं। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं, तीन चार सवाल और बचे हैं हमारे पास में। क्वेश्चन नंबर है 17, क्या बोल रहा है, अ, 17 बोल रहा है the wavelength associated with an electron accelerated through a potential difference of 100 volt. याद कीजिए आप लोगों को ड्यूरिंग द लेक्चर सिखाया था, इलेक्ट्रॉन के लिए, अ, अल्फा पार्टिकल के लिए, प्रोटॉन के लिए सारे फॉर्मूले सिखाए थे वेवलेंथ के डायरेक्टली। लैम्डा बराबर 12.27 डिवाइडेड बाय अंडर रूट वी, तो लैम्डा बराबर आएगा 12.27 और 100, तो अंडर रूट 100, तो ये आ गया एंगस्ट्रॉम में। तो यहां पर देखिए कितना आएगा, अंडर रूट हंड्रेड मतलब टेन, तो ये इधर सरक जाएगा, तो लैम्डा बराबर आ रहा है one point two angstrom. So one point two angstrom option number D में गिवन है। अब देखो सिंपल सी बात यह है भाई, जिसको ये फॉर्मूला डायरेक्टली याद है उसके लिए ये सवाल चुटकियों में होगा, अदरवाइज आपको पूरी method half M V square बराबर ई वी लगाना पड़ेगा, फिर वहां से आप क्या करोगे उसको सॉल्व करोगे, फिर वहां से आपके पास में स्पीड आएगी and so many things are there. So rather than मैं क्या करता हूँ डायरेक्टली फॉर्मूला पुट करता हूँ और सॉल्व करता हूँ, सीधा सीधा मेरा हो सकता है, तो क्यों इधर उधर करने का। बात समझ में आई? सो ये क्वेश्चन नंबर सेवनटीन हो गया। क्वेश्चन नंबर एटीन, देखो ये फिर से सवाल आ गया। एक इलेक्ट्रॉन है जिसका मास m है, charge is accelerated from rest through a potential difference V in vacuum, its final speed. याद कीजिए मैंने अभी सिखाया था आपको हाफ एम वी स्क्वायर बराबर आपने किया था Q into capital V, तो V बराबर कितना आया था under the root of two Q V upon small m. अब यहां पर Q की जगह आएगा E, तो आप देखिए ऑप्शन नंबर सी को देखिए, under the root of two E capital V upon small m will be the answer. अब इस फॉर्मूले को डायरेक्टली याद रखना है आप लोगों को, two Q V upon M, two under root two Q V upon M का फॉर्मूला आपको हमेशा याद रखना है, डायरेक्टली कहीं पर भी आए पुट कर देना है और आंसर निकल के आ जाएगा। क्लियर है इस तरह से? आगे बढ़ते हैं हम लोग, किधर गया क्वेश्चन नंबर है नाइनटीन। देखो क्या है, light of wavelength five thousand angstrom falls on a sensitive plate with photoelectric work function one point nine electron volt. Photoelectric work function दिया है, लाइट की वेवलेंथ दे रखी है, तो आपसे काइनेटिक एनर्जी पूछी है। तो भैया काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम बराबर होगा E माइनस फाई या वर्क फंक्शन, फाई लिखो डब्ल्यू लिखो जो भी लिखना है। ई बराबर आएगा H C upon lambda minus work function. Directly मैं इसको वैल्यू पुट कर देता हूं, कितना आएगा बारह चार सौ डिवाइडेड बाई फाइव थाउजेंड माइनस का one point nine, zero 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 कटेगा, तो यहां पर सॉल्व करके कितना आएगा एक सौ चौबीस डिवाइडेड बाई फिफ्टी, तो पांच दूना दस, सौ पॉइंट लगेगा दो सौ चालीस, पांच चौका बीस, two point four eight minus one point nine. तो देखो इसको सब्ट्रैक्ट करते, अच्छा हुआ ये सवाल यहां पर आया, देखो two point four eight minus one point nine लिख दिया मैंने, तो कई स्टूडेंट क्या करते हैं गलती करते हैं, और इसका आंसर मैं बताता हूं क्या निकालेंगे, वो निकालेंगे वन पॉइंट थ्री नाइन, ठीक है, वन पॉइंट थ्री नाइन आंसर निकालेंगे जो कि गलत है। वो क्या करते हैं ना, फोर्टी एट में से तो नाइन घटा देते हैं, ठीक है, तो वो थर्टी नाइन बच जाता है, टू में से वन सब्ट्रैक्ट कर देते हैं पॉइंट वन पॉइंट थ्री नाइन। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे करेंगे, तो ध्यान रखना जब कभी भी सब्ट्रैक्शन करना हो तो पॉइंट के नीचे पॉइंट रखना है, तो यहाँ पर देखो कुछ नहीं है तो जीरो बढ़ा दो, एट में से जीरो गया सब्ट्रैक्ट होके आठ आएगा। तो यहाँ पर चार में से नौ नहीं जा सकता है, एक इधर से आएगा तो फोर्टीन में से नाइन जाएगा तो आएगा फाइव, पॉइंट लगेगा। ये अभी वन हो चुका है, वन में से वन गया तो जीरो, तो zero point five eight electron volt. मैं सोच रहा हूँ इतना सिंपल सवाल वापस से क्यों लिया है, तो इसका रीजन था ये बताने का। एक्चुअली देखो क्या है ना, अब कई लोग सोच रहे होंगे सर इतना छोटा सब्सट्रैक्शन हम लोग गलती करेंगे, ऐसा है क्या? बेटा मैं जानता हूँ कि 99% स्टूडेंट गलती नहीं करेंगे, लेकिन मुझे 1% स्टूडेंट का भी ध्यान रखना पड़ता है और बाद में होता है ये परेशानी। और ऐसा भी नहीं है कि सब लोग गलती करते ही करते हैं, जल्दबाजी में एक्चुअली ये गलती होती है। आपकी जगह हो सकता है मैं भी ये गलती कर जाऊं एक आध बार, हो सकता है। I am not saying कि हर बार मैं करूंगा, but what I am saying एक आध बार जल्दबाजी में मैं भी गलती कर सकता हूं। सो ये ऐसी गलती है जो बताने के लिए मैं यहां पर इस सवाल को यहां पर रखा हूं कि भैया गलती होती है जब ऐसे सब्ट्रैक्शन कर रहे होते हैं। तो 0.58 इलेक्ट्रॉन वोल्ट अभी के लिए इसका आंसर है, जो कि आपको अभी समझ में आया होगा। गलती कहां पर हो सकती है समझ में आया, सब्ट्रैक्शन करते समय 1.39 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आंसर ला सकते हैं। हालांकि इसमें मैच नहीं कर रहा है, लेकिन हो सकता था ना कि ऑप्शन में दे दे 1.39, तो कई लोग टिक भी करके आते थे। ठीक है, क्लियर है, आर यू श्योर? चलो आगे बढ़ते हैं और अपने आज के लास्ट क्वेश्चन को खत्म कर देते हैं। लास्ट क्वेश्चन दिया गया है आपको, वर्क फंक्शन दिया गया है 4.125 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और आपसे वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य पूछी है। क्या करेंगे, लैम्बडा बराबर 12,400 डिवाइडेड बाई ई, खत्म। पुट कर दीजिए, लैम्बडा बराबर आएगा बारह चार सौ डिवाइडेड बाई 4.125। सो यहां पर देखिए सीधा सीधा मैं करूं, देखो किधर गया, पॉइंट हटाओगे तीन जीरो तो वो बढ़ जाएंगी। ठीक है, अब 4125 है, इसको मल्टीप्लाई करो तीन से तो कितना आएगा 3375। ध्यान से देखो मैं क्या बोला, 4125 इंटू थ्री करो, 4125 इंटू थ्री करोगे तो ये आएगा 12375 और हम लोगों ने लिखा है 12400। मैं आपको और क्लैरिटी के लिए बता दूं, ये 12400 नहीं होता है, ये 12375 ही होता है। एग्जैक्ट डेटा, एग्जैक्ट डेटा 12375 होता है, लेकिन मैं 12400 ही इस्तेमाल करता हूं, तो इसके कारण ये ऐसा ही हुआ। और यहां पर देखो ये तीन जीरो साइड में है, मतलब 3000 एंगस्ट्रॉम। अच्छा, यदि आप लोग ये सोच रहे हैं कि सर जी फोर थाउजेंड बारह चार सौ रहने देते क्या दिक्कत है, तो कोई दिक्कत कुछ नहीं होने वाली थी। यहाँ पर क्या होता था कि बारह चार सौ में से आप सब्ट्रैक्ट करते थे, बारह तीन सौ पचहत्तर बचते था पच्चीस, तो आपके पास में तीन तो है ही है, एक जीरो बढ़ाते थे, एक जीरो यहाँ पर भी आती थी, तो ये ढाई सौ हो गया। अभी भी डिवाइड नहीं कर सकते, एक जीरो और बढ़ाओ, एक जीरो और बढ़ गई। अब भी आप डिवाइड कर पा रहे हैं क्या, पच्चीस सौ है नीचे, चार हज़ार है, नहीं कर पाओगे, एक जीरो और बढ़ाओगे तो यहाँ पर एक जीरो बढ़ जाएगी, तो थ्री थाउजेंड के बाद में डिवाइड कर पाना पॉसिबल है, ठीक है। सो इसके लिए परेशानी, परेशान होने की जरूरत नहीं है, दैट्स इट, क्लियर है यहाँ पे। अब यहाँ पर जीरो कैसे आएगी, मैं एक्चुअली यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, थोड़ा सा ये कर दिया, बारह सौ, किधर गया, चार से करेंगे चार आठ चौबीस, मतलब तीन हज़ार आठ आएगा ये, ठीक है, तीन हज़ार आठ। तो तीन हज़ार आठ को आप अप्रोक्सीमेटली वैसे भी थ्री थाउजेंड एंगस्ट्रॉम लिख सकते हो। So that's your answer three thousand angstrom, ठीक है। अच्छा एक बात सुनना, कई लोग है ना उठा के थ्री थाउजेंड एट के पीछे पड़ जाएंगे यदि गलत होगा तो, तो लेट इट बी, मैंने रफली, रफली यूज किया तो हो सकता है कई बार मैं मुंह जवानी करते करते वो आठ हो गया होगा या सेवन रहा होगा, नाइन रहा होगा, जो भी रहा होगा। मेन बात यह है कि आपको आंसर पे, इसीलिए बोला, बोल रहा हूं बार बार आप लोगों को एक बात क्लियर कर रहा हूं कि जब भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हैं तो आपको ऑप्शंस पे ज्यादा ध्यान देना है कि भैया चार ऑप्शंस कौन से हैं, क्या जा सकता है। तो जब आपने इसको डिवाइड करना शुरू किया होगा तभी फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व करते ही आपके दिमाग में आ गया यार पहला एकमात्र ऐसा है जो जहां पर थ्री आ रहा है, मतलब three thousand angstrom is the answer, इसके अलावा कोई दूसरा आंसर हो ही नहीं सकता। सो, इसी के साथ में हम लोग अपने आज के इस सेशन को यहाँ पर समाप्त करेंगे। आपका चैप्टर को हम लोगों ने थियोरेटिकली कवर किया है, साथ ही साथ में हम लोगों ने Numericals भी यहाँ पर कवर करने की कोशिश की है, जिससे अब देखो इसमें फोटो इलेक्ट्रिक वाले में कोई ज़्यादा कुछ खास न्यूमेरिकल होते नहीं, यही न्यूमेरिकल है, घूम फिर के वही न्यूमेरिकल आपके सामने आने वाले हैं। डेटा बदलता जाएगा, अलग तमाम तरह के Numericals बनते चले जाएंगे। वैरायटी ऑफ क्वेश्चन जो पॉसिबल थी मैंने वो करवा दी है। ग्राफ के क्वेश्चन डायरेक्टली ग्राफ से रिलेटेड सीधा सीधा पूछा जाता है, इंटेंसिटी बढ़ी तो फोटो करंट बढ़ेगा, डिक्रीज होगा क्या होगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा तो क्या होगा, ये सीधे सीधे क्वेश्चंस होते हैं, उसके लिए आपको थियरी अच्छे से करनी पड़ेगी, ठीक है। सो इसी के साथ में हमारा आज यहाँ पर एक चैप्टर भी पूरी तरीके से समाप्त हो गया है, that is dual nature of matter and dual nature of radiation and matter. Clear है? सो आज के लिए बेटा बस इतना ही, मुलाकात होगी अपनी आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए धन्यवाद।